खर्च करना है तो कमाना सीखो। मरने से पहले खुलकर जीना सीखो। बोलने से पहले सुनना सीखो। लिखना है तो सोचना सीखो। हार मानने से पहले कोशिश करना सीखो। पूजा करन है तो विश्वास करना सीखो। जीवन क्या है? What is life? जीवन का उद्देश्य है अपने माता पिता की सेवा करना, अपने परिवार का भरण पोषण करना और समय मिले तो अन्य दीन दुखियों की सेवा करना है। लेकिन आज हर व्यक्ति की सोच सिर्फ सफलता पाना, खूब पैसे कमाना जीवन का उद्देश्य हो गया है। धन दौलत कमाने के बावजूद भी व्यक्ति सुकून और शांति की जिंदगी नहीं जी पाता, क्योंकि जब तक संतोष नहीं है, सब धन बेकार है। इसीलिए कहा गया है, गो धन मन धन और रतन धन खान। जब आए संतोष धन, सब घर धूरी समान। जीवन एक दर्पण के समान है, जैसा चेहरा शीशे में दिखाई देगा वैसे ही आपको दुनिया दिखेंगी। आप हंसगे तो दुनिया हंसती दिखाई देंगी और आप दुखी तो दुनिया भी वैसे ही दिखाई पड़ेगी। जीवन में सफलता एवं उद्देश्य। जैसा कि हमने जाना कि जीवन का उद्देश्य परोपकार है, यह उद्देश्य पूरा करके ही आप कह सकते हैं कि सफल जीवन जिया। सफल जीवन की कसौटी धन संपत्ति नहीं है। आपको अपना लक्ष्य निर्धारित करना होगा। यदि जीवन का उद्देश्य निर्धारित नहीं किया तो जीवन बेकार है। लक्ष्य प्राप्ति के बाद जीवन देने वाले माता पिता को असीम सुख मिलता है। वह सुख जो पूरे जीवन में भौतिक सुख सुविधाएं जुटा लेने में नहीं मिलता। जीवन का रहस्य क्या है? जीवन का अर्थ क्या है? हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना होता है, आकाश, जल, पृथ्वी, वायु और अग्नि से बना हुआ है। इन पांच तत्वों के बिना जीवन संभव नहीं है। जीवन एक साधना है। जीवन साधना में व्यक्ति अच्छा बुरा कर्म करता है और उस कर्म का फल भोगते हुए अपना जीवन काल व्यतीत करता है। संसार में अनेकों प्रकार के लोग हैं और सभी का जीवन अलग-अलग है। जिंदगी का मूल मंत्र, खर्च करना है तो कमाना सीखो, मरने से पहले खुलकर जीना सीखो, बोलने से पहले सुनना सीखो, लिखना है तो सोचना सीखो, हार मानने से पहले कोशिश करना सीखो, पूजा करन है तो विश्वास करना सीखो। जीवन की सच्चाई सामान्य भाषा में समझे तो जन्म से मृत्यु तक का सफर ही जीवन कहलाता है। सभी लोग जीवन को अपने अपने दिमाग से ही जीते हैं।
किसी के नज़र में जिंदगी दौड़ तो किसी को यात्रा आदि समझ में आती है। मेरे अनुसार जीवन एक साधना है, जो कि उम्र और समयानुसार जिंदगी में बदलाव होते रहते हैं, परंतु जिसे जिंदगी के बदलाव के अनुसार बदलना आता हो, उसकी जिंदगी एक साधना है। मेरा मानना है कि भौतिक और आंतरिक सुखों में संतुलन का होना अनिवार्य है। इससे मनुष्य को अपने जीवन को सुचारू ढंग से निर्वहन करने में योगदान मिलेगा। स्वतंत्र एवं खुशहाल जीवन जीने के लिए हमें अपने चेतना मस्तिष्क को प्रभावशाली बनाने की आवश्यकता है, जो शिक्षा के माध्यम से ही संभव है। अन्यथा हम सब सामाजिक रूढ़िबद्ध धारणाएं, अधिक चिंतन, प्रयास आदि में बंद कर जीवन को सर्वश्रेष्ठ बनाने की प्रक्रिया में कभी भी सफल नहीं होंगे। हम सभी अन्य जीवों की तरह एक जीव है, मात्र हमारी चेतना उनसे अधिक विकसित है। अर्थात पृथ्वी पर बनाए गए सभी वस्तुएं, संसाधन या आधुनिक साधन सभी मनुष्य एवं प्रकृति ने बनाया है।